Hello dear students, welcome to Lakshya Academy. आज हम पढ़ने वाले हैं single phase shaded pole motor के बारे में। Single pole shaded pole induction motor होती है, वह कैसी उसकी संरचना की जाती है, कैसे वर्क करती है, उसको समझ लेते हैं। इसमें वाइंडिंग कैसी कैसी की जाती है उसको भी समझेंगे हम। इसकी संरचना बाकी Single Phase Motor से अलग है या सेम वैसी ही, उसको समझेंगे। तो सबसे पहले हम इसका जो वाइंडिंग होती है वो वाइंडिंग कैसे करते हैं उसको समझ लेते हैं। तो इस मोटर की जो वाइंडिंग करते हैं इसमें हम सिर्फ एक ही कॉइल लगाते हैं। क्या करते हैं, एक ही कॉइल लगाते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। ये हमारी कॉइल है, ठीक है, इस तरह से पोल पर स्थापित की जाती है। इसमें क्या होता है, आप, आप बोलोगे कि हमने बाकी की जो Single Phase Induction Motor पढ़ी है उनमें दो कॉइल की हैं। कौन कौन सी, एक तो स्टार्टिंग कॉइल की है हमने, ठीक है, और दूसरी जो की है रनिंग कॉइल की है। तो अब स्टार्टिंग और रनिंग कॉइल इसमें क्यों नहीं है, ये वर्क करेगी क्या, उसी को हम समझेंगे। तो इसमें क्या करते हैं हम, ये जो पोल होता है हमारा, पोल की संरचना ऐसे की करते हैं कि इसमें एक छोटा भाग बनाते हैं, ठीक है। ये जो आपको ये भाग दिख रहा है इसे क्या बोलते हैं हम, इसे बोलते हैं शेडेड पोल। क्या बोलते हैं इसे, शेडेड पोल कहते हैं, जो कि हमारे लिए एक और वाइंडिंग का कार्य करता है। इसी को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, शेडेड पोल। और ये पूरे जो पोल को बोलेंगे हम, ये इधर वाला ये जो भाग रहेगा, ये पोर्शन रहेगा, वो क्या रहेगा, उसको बोलेंगे अनशेडेड पोल बोलेंगे, ठीक है। ये दो पोल हमारे लिए बन जाते हैं। अब ये जो हमारा छोटा पोल होता है इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम बाइंडिंग कर देते हैं। कौन सी बाइंडिंग करते हैं, तो इसमें एक कॉपर की एक रिंग लगा देते हैं, ठीक है, एक कॉपर की एक रिंग लगा देते हैं। उससे क्या होता है, ये सेकेंडरी हमारे एक दूसरी बाइंडिंग का कार्य करती है। इसलिए इसे हम क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं शेडिंग रिंग या शेडेड कॉइल शेडिंग रिंग बोलते हैं। ये काय की बनी होगी, तो ये कॉपर की बनी होती है, जो कि शॉर्ट सर्किटेड कॉइल की तरह हमारे लिए काम करती है। अब इसमें <clears throat> जो फेज डिफरेंस होता है किसके कारण उत्पन्न होता है फेज डिफरेंस, एक तो ये शेडेड रिंग और इसमें जो हमने वाइंडिंग स्थापित की है, सिंगल फेज वाइंडिंग स्थापित की है, उसके कारण क्या होता है, इसमें दोनों के बीच में 30 डिग्री का फेज डिफरेंस उत्पन्न हो जाता है। इसलिए इस मोटर का जो स्टार्टिंग टॉर्क होता है, टॉर्क होता है वो साइन थर्टी के क्या होता है, प्रपोजनल होता है। क्या होता है, साइन थर्टी के प्रपोजनल होता है। ये फेजर डायग्राम इसका यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसमें इसमें जो शेडेड पोल होता है, शेडेड पोल की जो मोटर होती है हमारी शेडेड पोल, इसमें क्या करते हैं हम, एक ही वाइंडिंग स्थापित करते हैं और इसका जो रोटर होता है वो कैसा होता है, स्क्वायरल केज टाइप का इसका रोटर होता है। स्टेटर पोल के बीच को काट कर हम क्या करते थे, दो भाग में बना लेते हैं, जिसे हम शेडेड पोल बोलते हैं। ये क्या होता है, एक भाग पोल का एक तिहाई होता है। एक तिहाई का मतलब क्या होता है, वन बाय थर्ड, है ना, एक तिहाई होता है। इस पर कॉपर की शॉर्ट सर्किटेड कॉइल या हम जिसे बोलते हैं शेडिंग रिंग बोलते हैं, इसे लगा देते हैं, ठीक है। शेडिंग रिंग या शेडिंग होता है, रिलक्टेंस नहीं, इंडक्टेंस इसका क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा, हाई होगा, ठीक है। इंडक्टेंस क्या होगा इसका, हाई होगा। इस प्रकार की जो मोटर होती है इसमें क्या होता है, जो पोल होता है उसको दो भागों में बना दिया जाता है। एक को हम बोलते हैं शेडेड पोल और जो दूसरा पोल होता है हमारा वो अनशेडेड पोल होता है, ठीक है। ये जो स्टेटर है कैसे होता है, स्टेटर को सिंगल फेज सप्लाई देने पर उसमें क्या होता है, दोनों जो हमारे हमने शेडेड पोल बनाया अनशेडेड पोल के बीच में क्या होता है, एक चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। क्या होता है, एक चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न हो जाता है। तथा जो शेडेड पोल की फ्लक्स है, शेडेड पोल की जो फ्लक्स है वो हाई इंडक्टेंस के कारण अनशेडेड पोल के क्या होता है, जो अनशेडेड पोल है हमारा उसकी फ्लक्स से लैग करती है, ठीक है। कितना लैग करती है, तो 30 डिग्री लैग करती है, ठीक है। दोनों के मध्य में जो फेज डिफरेंस होगा वो कितना होगा, 30 डिग्री का फेज एंगल प्राप्त होता है। इसका स्टार्टिंग टॉर्क कितना होगा, 30 डिग्री साइन 30 के प्रपोर्शनल होगा, ठीक है। अब इसके बाद इस एंगल के साइन वैल्यू के समानुपाती होता है। मोटर में जो टॉर्क उत्पन्न होगा वह जिससे क्या होगी, उससे वह स्टार्ट हो जाएगी। मतलब हमने वहां पर दो फेज क्रिएट कर लिए हैं। हम मैंने बताया है कि किसी भी रोटेटिंग जो चुंबकीय फ्लक्स होता है उसको उत्पन्न करने के लिए मिनिमम दो फेज आवश्यक होते हैं। क्या होता है, दो फेज आवश्यक होते हैं। तो यहाँ पर हमारा दो फेज उत्पन्न हो जाते हैं, ठीक है। इस मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क क्या होता है, कम होता है। इसकी विशेषता गुण बोल सकते हैं हम या हानियाँ बोल सकते हैं, सारी क्वालिटीज हम डिफाइन करते हैं। इस मोटर का जो स्टार्टिंग टॉर्क क्या होता है वो कम होता है, लो होता है। पावर फैक्टर की बात करते हैं हम तो पावर फैक्टर इसका होता है पॉइंट जीरो फाइव से पॉइंट सिक्स के बीच में, मतलब लैग होता है, ठीक है। इसकी जो दक्षता होती है वो कितनी होती है, पाँच प्रतिशत से पैंतीस प्रतिशत तक इसकी दक्षता होती है। इसकी जो ओवरलोड क्षमता होती है वो बहुत ही कम होती है। क्या होता है, बहुत ही कम होती है, लो होती है। ये जो मोटर इसके घूम जो घूमने की दिशा है, हम जिसे घूर्णन गति बोलते हैं, घूर्णन दिशा बोलते हैं, वो एक फिक्स होती है। जिस तरह से डिजाइन की गई है उसी दिशा में घूमेगी। अगर क्लॉकवाइज डिजाइन की गई होगी तो क्लॉकवाइज घूमेगी, अगर एंटी क्लॉकवाइज डिजाइन की गई होगी तो एंटी क्लॉकवाइज घूमेगी। इसको परिवर्तित हम नहीं कर सकते। यदि इन केस हमें इसकी जो घूर्णन दिशा है, घूमने की दिशा है, उसको परिवर्तित करना हो तो हमें क्या करना हो, उसके जो पोल होंगे उनको उखाड़ कर उल्टा लगाना होगा। क्या होगा, पोल्स की डिज़ाइन को चेंज करना होगा, उल्टा लगाना होगा, तो हमारी मोटर जो सीधी दिशा में घूम रही होगी तो वो उल्टी दिशा में घूमने लगेगी। इस मोटर की घूर्णन दिशा जो किधर से किधर होती है तो अनशेडेड पोल से शेडेड पोल की ओर होती है, इस तरह से, ठीक है। इस साइड हमने अनशेडेड पोल रखा, इस साइड शेडेड पोल रखा, तो इसकी घूर्णन दिशा अनशेडेड पोल से शेडेड पोल की ओर होगी।
हम गियर बॉक्स, छोटे जो गियर बॉक्स होता है, गियर का प्रयोग करके हम क्या कर सकते हैं, इसकी स्पीड को एक आरपीएम से भी कम कर सकते हैं, स्पीड को और कम कर सकते हैं। वैसे ही इसकी स्पीड ज़्यादा नहीं होती है। इस मोटर का यूज़ कहाँ करते हैं हम, तो इस मोटर का उपयोग हम वैद्युतिक खिलौने, जो छोटे छोटे खिलौने होते हैं टॉय, उनमें यूज़ करते हैं। छोटे पंखों में, हेयर ड्रायर जो होते हैं आपके, उनमें इसका प्रयोग किया जाता है। फोटोकॉपी मशीन्स होती हैं, इनमें हम क्या करते हैं, ये जो हमारी Shaded Pole Motor होती है उनका प्रयोग करते हैं। जो इसमें नोट करने वाली बात यह है कि जो विद्युत घड़ी होती है उसमें क्या करते हैं, हिस्टेरेसिस मोटर का उपयोग करते हैं, जिसकी संरचना हमारे Shaded Pole Motor के समान ही होती है। ठीक है, यह मोटर छोटी रेटिंग की, मतलब कम रेटिंग की बनाई जाती है। तो कितनी होगी इनकी रेटिंग, तो इसकी रेटिंग होती है तीन वॉट से लेकर 125 वॉट तक इसकी रेटिंग होती है।